अब बहुत स्वागत है फिर से मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है अब शेख दिलिवाला आज का जो वीडियो काफी नोलिजबल वीडियो है इसमें कंटेंड पूरा प्योर नोलिजबल है अलाकि मेरे सारे वीडियो नोलिजबल ही रहते हैं वो जो भी ट्रेंडिंग टॉपिक होते हैं उन्हीं पर मोस्की ही रहते हैं वो ट्रेंड जो एक हमेसा होट टॉपिक रहता है उन पर मेरे वीडियो आधारित रहते हैं तो ये वीडियो भी कुछ इसी तरह है और इस वीडि 2019 का बजट जो एलान करा गया है जो करेंटली मोधी सरकार है उसने अपना बजट पेस करा है तो सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कि बजट क्या होता है बजट एक सैट पीरियोड उफ टाइम का बयवरा होता है कि आप कितना हम फाइनेंशली खर्च करेंगे कितना पैसा कहां लागत लगाएंगे कौन से विभाग में किस डिपार्टमेंट पर हम इतना खर्च करने वाले कहां कितना निवेश करने वाले होता है इसका पूरा योगों के लिए वो डिक्लेयर करा जाता है सो दोजार नीज का इस सत्र का जो बजट है वो आ चुका है तो उसी के बार हम हमारी वीडियो और मैं आपको बताने वाला हो कि इसमें क्या है क्या फाइदे है ने बजट के क्या इसमें नेगटिव पॉइंट्स हैं क्या पोजिट से पांच क्रोड मतलब जो दो क्रोड को उपर कमा रहा है वह आगे पांच क्रोड कमाए दस क्रोड कमाए उसको अडिशनल सर चार तीन से साथ परसेंट इंडिविजवली जितनी उसकी इंकम उस इसाफ से देना पड़ेगा बैंक के लिए क्या कुसकवरी है पब्लिक और मैं आपको अपने आपको मोडिफाई करेंगे कि जो भी उनकी सर्वीसिस है अगर किसी बंदे का या किसी एक नागरिक का खाता या क्डाऊंट एक बैंक में है तो वो उसको एस्य सर्विसिस प्रोड़े कि वो ओल ओवर इंडिया हैं में बिए होता है इसकी फंडिंग कर रही है पुब्लिक सेक्टर बैंक्स की ताकि वो अपनी कैपिटल और जो भी उनके क्रेडिट से उसको बूस्ट कर सकें और अपने आपको अच्छे से ग्रोथ कर सकें अब बात करते हैं अगले पॉइंट की अगला पॉइंट जो है हमारा वो है रेल्वे क फिप्टी लैक थाउसंट क्रोर रुपए की फंडिंग बजट जो है उनको फाइनेशली दिया गया है ताकि रेल्वे में और सुधारा सकें नंबर ओफ ट्रेंज बढ़ाई जा सकें जो करेंट उसमें फैसलेटी होने इंप्रूव करा जा सकें रैपिड जो भी मतलब जो इनका जो जहां रिल्वे नहीं है वहां पोसिस कर रहे हैं कि इंप्रूव करें वहां पहुचाई जा सकें मेट्रो पे काफी ध्यान होगा कि हर जगे मेट्रो जो हैं उन्हें और बढ़ाई जाएं ताकि लोगों की कनेक्टिविटी जुड सकें टाइम सेविंग हो मेट्रो हावा देना चारी और यह बहुत ही अच्छी चीज है आप अलगर एलेक्रिक वीकल्स लाइंगे तो आपका पॉलूशन कम होगा जो नंबर्स और पट्रोल्स और डीजल की कार्स हैं रोड पे उससे काफी पॉपुलेशन हो रहा है जिसे ग्लोबल वर्मिंग बढ़ रही है गर्मी के लिए मैं पहले कर रहा हूँ कि एक फैमिली से बंदा अगर एक प्लांट भी लगाता है तो यह काफी मतलब एक अच्छी पहल होगी और यह बहुत ही अच्छी चीज होगी अपने आने वाले भविस के लिए हम आप अपने भविस जो हमारा आने वाला है उसके लि अगर कोई भी आप अलेक्ट्रिक लेते हैं तो उस पर टेड़ लाख तक की आपको गुवर्मेंट छूट देगी जो अगर उसके आप टैक्स पे जो भी उसका इंकम टैक्स होगा उसके आपको छूट मिलेगी उसके बाद एक फेम सेकेंड इसकीम जो लागू कही गई है कि जिसमें इलेक्तिरिक वीकल्स कों बढबावा देंगे जाद से जदा इलेक्टिरिक वीकल्स लोग खरीदें और वो जल्ट से जल्ट रोड पे नमबर सफ़ एłeक्टरिक वीकल्स जदा होerek इस पंपेर टू पेट्रोल इंड डिसल की बात करते अं करते हैं इंकम टैक्स की इ अब जो लोगों के घर में एलेक्रिक सिटी नहीं है या जिस गाउं में लाइट नहीं है तो आपके घर में मोटर होगी इस चीज की मतलब सारी सुविधायं आपको हो सकता है महिया करें जाएं गवर्मेंट के ज़रे लपी जी आपको हर चगर मिली रही है तो कोई भी है जो मतलब गाउं में बुरी मा है या किसी की दाधिया है जो लोग मतलब कभी जिन्होंना गैस चुला नहीं देखा आज भी लकडी में खाना बना रहे हैं अग उपलो का इस्तमाल कर रहे हैं इन सारी चीजों से उनको छुटकारा मिल सकता है उन्हें भी प्रकास एक अच्छी जीवन जो है जाते जाते देखने को मिलेगा 2022 और 2023 में 2022 2023 में हरे घर में बिजली पानी लाइट गाउं में अच्छी सडके यह सारी चीजा आपको देखने को मिल जाएंगी 2022 तक हमारे देश रिसकी में उसके अंतरगत यह सारे सुधार होने की पूरन पूरन उमीद है 89 बजट जो यह बजट था यह यूनियन का 89 बजट था इसमें एक काफी अच्छी चीज है एक काफी अच्छा वर्ड है वह है गांधी पीडिया जी हां गांधी पीडिया अपने फिकीपीडिया सुना होगा पर गांधी पीडिया पहली बार सुन रहे हैं गांधी पीडिया एक इनसाइकलोपीडिया है जो बनाया गया है जो गांधी जी उनके विचारों को प्रमोट करा जाएगा जो गाफ अच्छी बात है तो आप लोगन अगर विकीपीडिया सुनाए तो एक नई चीज जरो सुन ले वह गांधीपीडिया अगर आप से कल से कोई बोले कि वाट इस गांधीपीडिया तो आपको पता होना चाहिए कि अब बात कर लेते हैं कि कुछ नेगर्टिव पॉइंट्स क्या है इस बजट के उन लोगों के लिए बुरी खबर है जो लोग हीरे चांदी चैवराथ इन सब को पहनने का या बपी लेरी बनने का सोख रखते हैं उनके लिए कस्टम ड्यूटी तस परसेंट से बढ़ा कर साड़े बारा परसेंट करती गई है एसी वीडियो रिकोडर सीसी टीवी कैमरे बूफर म्यूजिक सिस्टम इन सब के दाम बढ़ने वाले हैं पेट्रोल डीजर पे दो दो रुपए प्रती लीटर बढ़ा दिये ग का बजट नहीं है ऐसा हम कह सकते हैं यह किसान और जो मद्यवर के लोगों उनके लिए बजट है अगर आप एक साल में बैंक से एक करोड से अधिक रुपए निकालते हैं तो आपको दो परसेंट एक्ट्रा टैक्स देना पड़ेगा मतलब अगर आप साल में एक करोड रु को टैक्स देना पड़ेगा तो यह सारी चीजे महेंगी होती जा रही है और आने वाले दिनों में आप इन चीजों को मतलब देखेंगे और सस्ता क्या क्या है तेल साबून कोल गेट फरनीचर यह सारी चीजे सस्ती होई है अगर आप बाहर से कोई चीज कोई बुक्स मंगा अब बाहर से कोई बी चीज्च आप मंगाते हैं तो यह था फोर्टी सरकार का बजट आपका क्या बजट है हो आप हर बंद अपना बजट अपने एकणोमी एपनी सेलरी के साफ़ सेven बनातें, जब तक इस वीडियो को आप लाइक करें, comment करके जरूर अपनी राय दें की आपको इस बज़ट में क्या चीज अच्छी लगी है, जो देज का अच्छा है, और इस वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और तब तक के लिए वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें